दोस्तों ये जो आप इंजन देख रहे हो ये इंजन होंडा यूनिकॉर्न का है और इस होंडा यूनिकॉर्न के अंदर प्रॉब्लम जो आ रही थी वो प्रॉब्लम ये थी कि जब ये बाइक चलती थी तो ये दूसरे और तीसरे गियर में घों घों आवाज़ आती थी, घों घों, और काफ़ी बार घच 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 आवाज़ आती थी। तो आवाज़ तो मैं आपको सुना नहीं पाऊँगा क्योंकि ये गाड़ी जब मैं दूसरे तीसरे गियर में चलाऊँगा भी तो वो आवाज़ फील करनी पड़ती थी। जब हम क्लच छोड़ेंगे और दूसरे या तीसरे गियर में इसको गाड़ी को चलाएंगे तो ये आवाज़ आएगी घों घों घों, जैसे कि आपको लगेगा कि दूसरा और तीसरे गियर में गाड़ी प्रॉब्लम कर रही है और बहुत लोड ले रही है। और बाकी जितने भी गियर में है किसी भी गियर में मतलब कोई आवाज़ नहीं आएगी। तो दोस्तों ये जो गरारी आप हाथ में देख रहे हो ये गरारी ख़राब हो गई है। जब हमने इंजन का गियर बॉक्स खोल के देखा और ये गरारी बिल्कुल डैमेज हो गई है। आप कैसे पता लगाओगे डैमेज हो गई है, मैं आपको दिखा देता हूँ एग्जांपल के तौर पे। ये गरारी है, इस गरारी में आप निशान देख रहे हो, इस गरारी में अंदर की तरफ निशान है काफ़ी ज़्यादा गरारी के दांतों के बीच में। अब गौर से देखो, बहुत बारीकी से आपको निशान दिखाई देंगे। मैं मार्क कर देता हूँ अगर मार्क में दिखाई दें तो। अगर ये निशान गरारी पे आते हैं दोस्तों, देखो जैसे कि मैं नई से कर रहा हूँ, ये निशान अगर आपको लगता है गरारी पे आ रहे हैं तो आपको इस गरारी को चेंज करना पड़ेगा। अगर आप इंजन अपनी गाड़ी का खुलवाते हो और आपको ये गरारी ख़राब निकलती है दूसरे तीसरे चौथे और पहले गियर में अगर कोई भी निशान ऐसा गरारी में लगता है तो आप इस गरारी को रिप्लेस कर दो ताकि ये आपकी गाड़ी में आगे जाके प्रॉब्लम ना आए। अगर आपने इंजन का काम कराया है, पिस्टन का, क्रैंक का काम कराया है और आपने इसका काम, ये जो गरारी है इसको नहीं ध्यान दिया तो आपको दोबारा इंजन खुलवाना पड़ सकता है। हम इसमें नई गरारी डाल रहे हैं दोस्तों, ये न्यू गरारी है, इसको न्यू गरारी बोलेंगे हम। तो दोस्तों मैं यही उम्मीद करूंगा कि आपसे जब भी आप इंजन अपनी गाड़ी का खुलवाओ, ये आप पुरानी गरारी देख रहे हो, इस पुरानी गरारी में देख रहे हो कितने सारे निशान हैं, कितने सारे डैमेज निशान हैं जैसे कि आप देख रहे हो। तो ये निशान इसी वजह से आते हैं जब आप गाड़ी को चला लेते हैं और काफ़ी ज़्यादा 50,000 60,000 किलोमीटर चल जाती है गाड़ी। तो गियर देखो दोस्तों, सिंपल सा लॉजिक है, अब हम इंजन खुलवाते हैं, पिस्टन क्रैंक का काम कराते हैं, पर कभी भी हम गरारी पे ध्यान नहीं देते हैं। तो अगर गाड़ी आपका इंजन खुलवा रहे हो तो इस गरारी गियर बॉक्स की जो गरारी होती है उन पर भी ध्यान दो। अगर वो आपको लगता है कि उसमें निशान है, डैमेज है, तो ज़्यादा महंगा खर्चा नहीं आता अगर इंजन आप खुलवा रहे हो उस टाइम में चेंज करने में, ठीक है। आप उसको करा दो चेंज, ज़्यादा डिले मत करो, उससे क्या होगा आपकी इंजन की परफॉर्मेंस अच्छी निकलेगी दोस्तों। तो अगर आपको थोड़ी सी और नॉलेज चाहिए हो उस इंजन से रिलेटेड तो मुझे नीचे कमेंट में बताएं, मैं आपको और नॉलेज दूंगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thank you so much. Welcome to my YouTube.